इस वीडियो में दोस्तों पार्ट टू जो इस चैप्टर का है, अम्ल क्षारक तथा लवण जो चैप्टर है, इसका पार्ट टू देखेंगे। पार्ट वन में मैंने आपको पूरी बेसिक थ्योरी जितनी भी थी आपको पूरा बता दिया था और इसी थ्योरी से आपके आगे क्वेश्चन बनेंगे, तो इसलिए वो पार्ट आप जरूर देखिएगा जाके पार्ट वन, क्योंकि पार्ट वन में जितने भी मैंने आपको थ्योरी पढ़ाई हुई है तो सभी थ्योरी जितनी भी पढ़ाई है उससे आपके सारे क्वेश्चन, आपकी जो एक्सरसाइज के पूरे क्वेश्चन आपके उसी से हैं, तो इसलिए पार्ट वन एक बार आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है देखना। दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक करके जो ऑल वाला ऑप्शन है उस पर आप क्लिक कीजिएगा तो आपके पास सारे जितने भी वीडियो आएंगे polytechnic के रिलेटेड सभी की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगी। और वीडियो जितना दोस्तों जितना हो सके आप लाइक करिए, शेयर करिए। तो आज की वीडियो का लाइक का एम कुछ नहीं है, जितना आप लाइक कर सके वीडियो को उतना आपको लाइक करना है। तो वीडियो को जितना हो सके लाइक करिए और शेयर करिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखते हैं जो क्वेश्चन यहाँ पर शुरू हैं, तो क्वेश्चन नंबर एक से देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए पहला जो क्वेश्चन है यहाँ पर आपसे बोला गया है कि जो आपका यहाँ पर F E C L three होता है ये आपका कौन सा विलयन, मतलब कि इसका जलीय विलयन कैसा होता है। तो F E C L three का जलीय विलयन होता है अम्लीय होता है कि क्षारकीय होता है कि अम्लीय तथा क्षारकीय दोनों होता है या फिर उदासीन होता है। तो देखिए जब आप F E C L three की जब आप जल के साथ अपक्रिया कराएंगे तो आपका देखिए जब अपक्रिया कराते हैं तो आपका सिक्स एच सी एल बचता है, मतलब कि वहाँ पर आपका कैसा बचता है, वहाँ पर आपका अम्ल बच रहा हो। जो आपका ये एच सी एल है वह कैसा है, आपका स्ट्रॉन्ग एसिड है, मतलब कि आपका प्रबल अम्ल है। तो इसलिए जो इसका जलीय विलयन होता है कैसा होता है, अम्लीय होता है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, सिरका निम्न में किसके द्वारा बनाया जाता है। तो आपको पता है जो सिरका बनता है किसके द्वारा बनता है, C H three C double O H, तो एसिटिक अम्ल के द्वारा बनता है। अब आपको पता है एसिटिक अम्ल का जो यहाँ पर I U P S C नहीं होता है, क्या होता है, एथेनोइक, एथेनाइक अम्ल। तो यही इसका जो बी नंबर विकल्प है ये आपका राइट हो जाएगा। फिर देखिए तीसरा नंबर जो यहाँ पर दिया हुआ है कि जीरो दशमलव जीरो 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 एक मोल एन ए ओ एच विलयन का पी एच मान। तो यहाँ पर देखिए आपको इतना मोल दिया हुआ है एन ए ओ एच, मतलब कि यहाँ पर इस क्षार का ओ एच का यहाँ पर आपको मान दिया गया है, तो यहाँ पर आपको पी एच का मान ज्ञात करना है। तो देखिए कैसे करेंगे, इसको मैंने सॉल्व किया हुआ है। यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देखिए क्या दिया हुआ है कि जीरो दशमलव जीरो जीरो एक मोल जो एन ओ ए एच का मान यहाँ पर दिया हुआ है। तो जहाँ यहाँ पर जो एन ए ओ एच है ये आपका क्या है, क्षार है। तो ओ एच माइनस का मान कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव जीरो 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 एक मोल। अब यहाँ से देखिए फिर इसको क्या लिख सकते हैं, दस की पावर माइनस चार। कैसे, तो इससे हम लोग दशमलव हटाएंगे, यहाँ पर बढ़ाएंगे चार जीरो, तीन हो गए एक चार। अब देखिए चार जीरो को दस की पावर चार लिखेंगे, ऊपर जाएगा दस की पावर माइनस चार हो जाएगा। अब देखिए उसके बाद आपको फार्मूला पता है क्या होता है, H plus into O H minus Is equal to one into ten की पावर माइनस फोर्टीन, मतलब कि आपका H प्लस और फिर आपका मल्टीपल में ओ एच माइनस, और इसका जो आपका टोटल होता है कितना होता है, टेन की पावर माइनस फोर्टीन होता है। अब देखिए आपको यहाँ पर ओ एच माइनस का जो वैल्यू है वो पता हो गई है, तो यहाँ पर रखेंगे। अभी ये देखिए मल्टीपल में है, इधर आएगी तो आपके किसी में हो जाएगी, डिवाइड में हो जाएगी। अब देखिए जो आपका नीचे टेन की पावर माइनस फोर है, ऊपर जाएगा किसमें हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। तो टेन की टेन की पावर माइनस फोर्टीन और ये प्लस फोर, तो आपको कितना बचेगा, टेन की पावर माइनस टेन बचेगा। ये आ गया H प्लस का मान। क्वेश्चन में आपको क्या ज्ञात करना था, पी एच का मान ज्ञात करना था। पी एच वैल्यू कैसे ज्ञात करनी होती है, तो इसका जो फार्मूला होता है क्या होता है, P H is equal to minus log H plus. देखिए जो पहला इसके वीडियो मैंने बनाया था थ्योरी वाला, उसमें आपको सब कुछ इस बारे इसके बारे में बताया गया था कैसे फार्मूले आपको करने होते हैं। तो यहाँ से देखिए H प्लस की वैल्यू आपको पता होगी, H प्लस की वैल्यू कितनी है, टेन की पावर माइनस टेन, तो यहाँ पर रखेंगे। अब आपको देखिए लॉग की प्रॉपर्टी से पता है जो आपकी घात होती है वह कहाँ कहाँ जाती है, आगे आ जाती है। तो ये माइनस आपका पहले से लगा हुआ, माइनस टेन आपका आगे आ जाएगा, बचेगा लॉग टेन। लॉग टेन की वैल्यू आपको पता है कितनी होती है, वन होती है। अब उसके बाद ये वाला माइनस और ये वाला माइनस आपका प्लस हो जाएगा, तो टेन आपका आंसर हो जाएगा। जो आपका पी एच वैल्यू होगी कितनी होगी, टेन होगी। इसका मतलब ये हुआ कि जो आपका यहाँ पर विलयन होगा कैसा होगा, क्षार क्षारकीय होगा, क्योंकि यहाँ पर आपके जब सात से ज़्यादा वैल्यू आती है तो आपका पी एच वैल्यू यदि सात से ज़्यादा है तो आपका जो विलयन होता है क्षारकीय हो जाता है। तो ये हो गया, इसका आपको समझ में आ गया होगा। जो यहाँ पर तीन नंबर क्वेश्चन था। अब देखिए चार नंबर में आपसे क्या बोला जा रहा है, हाइड्रोक्साइड आयन की सांद्रता दी गई है, ओ एच माइनस का मान आपको दिया गया है मोल पर लीटर, वन इंटू टेन की पावर माइनस नाइन मोल पर लीटर। तो विलयन का पीएच मान ज्ञात करना, सेम दोस्तों यही प्रोसेस है इस क्वेश्चन का भी। तो देखिए क्या दिया हुआ है आपको, ओ एच का मान दिया हुआ है वन इंटू टेन की पावर माइनस नाइन मोल पर लीटर। उसके बाद पीएच की वैल्यू ज्ञात करनी है, पहले ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे, यहाँ से H प्लस की वैल्यू निकालेंगे। तो देखिए जो आपका माइनस नाइन है नीचे ऊपर जाएगा प्लस में जाएगा, तो यहाँ से बचेगा H plus is equal to ten की पावर माइनस फाइव। तो ये हो गई H प्लस की वैल्यू। अब उसके बाद आपको पीएच का फार्मूला पता है क्या होता है, माइनस लॉग एच प्लस, तो ये होता है। तो H प्लस की वैल्यू कितनी है, टेन की पावर माइनस फाइव, तो यहाँ पर टेन की पावर माइनस फाइव रख देंगे। अब आपको लॉग की प्रॉपर्टी से पता है, यदि आपकी यहाँ पर पावर लगी होती कि कहाँ आ जाती है, आगे आ जाती है, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और लॉग टेन की वैल्यू आपको पता है कितनी होती है, वन होती है, तो ये आपका फाइव इसका आंसर हो जाएगा। तो चौथा नंबर भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब पाँचवें की ओर चलते हैं, यहाँ पर देखते हैं क्या है क्वेश्चन। तो पांचवा क्वेश्चन है, क्षारीय विलयन का पीएच मान कितना होता है। तो आपको अभी मैंने बताया जो क्षारीय विलयन होता है उसका पीएच मान सात से अधिक होता है, तो सात से अधिक जो आपका फाइव बी है ये आपका राइट हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट जो आपका न्यूमेरिकल इसमें दिया हुआ है, एक विलयन H प्लस सांद्रता का यहाँ पर जो H प्लस की सांद्रता है वह दी हुई है दो दशमलव जीरो इंटू टेन की पावर माइनस आठ मोल पर लीटर। तो यहाँ पर आपको पीएच का मान ज्ञात करना है।
देखिए अभी जो दो क्वेश्चन करा उसमें आपको ओ एच का मान दिया हुआ था, यहाँ पर आपको क्या है, H प्लस का मान दिया हुआ है। तो कुछ नहीं करना, H प्लस की वैल्यू आपको पता है टू, दो दशमलव जीरो इंटू टेन की पावर माइनस आठ मोल पर लीटर। तो पी एच वैल्यू ज्ञात करनी तो ये वाला फार्मूला लगा देंगे। H प्लस की वैल्यू हम लोग को पता ही है, तो कितनी है, दो दशमलव जीरो इंटू टेन की पावर माइनस एट। फिर देखिए आगे, अब आपको पता है यदि लॉग मल्टीपल में a इंटू बी लिखा हुआ है तो उसको क्या लिख सकते हैं, log a plus log b लिख सकते हैं। तो वही यहाँ पर किया लॉग ए, तो पहले इसको यहाँ पर लिख लिया, उसके बाद इसको यहाँ पर लिख लिया बी। अब माइनस से यहाँ पर बाहर आपका लगा हुआ है पहले से। अब क्या करेंगे, देखिए माइनस का अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाला माइनस हो जाएगा, और उसके बाद ये वाला माइनस इसको माइनस कर देगा, और ये आपकी पावर भी माइनस में है, और जब पावर आपको पता है लॉग में पावर जब आपकी लगी होती है पावर कहाँ जाती है, आगे आ जाती है, इसको हम लोग आगे ले आए। अब देखिए लॉग टू की वैल्यू आपको पता है कितनी होती है, जीरो दशमलव तीन जीरो एक जीरो, और यहाँ पर लॉग टेन की वैल्यू एक हो जाएगी, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो यहाँ पर आठ आ जाएगा। अब देखिए जब हम आठ में इतना घटाएंगे तो आपका बचेगा सात दशमलव छः नौ नौ, तो यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, इसका पीएच वैल्यू हो जाएगी। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, सातवां नंबर क्वेश्चन है। देखिए क्या है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल तथा क्षार दोनों की तरह व्यवहार करता है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि अम्ल तथा क्षार दोनों की तरह कौन व्यवहार करता है। तो यहाँ पर जो आपका एच टू ओ है यह आपका दोनों की तरह व्यवहार करता है। इसका जो पीएच वैल्यू होती है कितनी होती है, सात होती है, आपका दोनों की तरह व्यवहार कर देता है। अब देखिए है कि लिटमस पेपर जो होता है आपका अम्लीय विलयन में कौन सा रंग देता है। तो आपको पता है कि आपका लिटमस पेपर तो आपका यदि अम्लीय विलयन है तो उसमें कैसा रंग देता है, लाल रंग देता है। तो ये आपको पता भी होगा पहले से और यहाँ से भी क्लियर हो गया होगा। अब देखिए नवा नंबर क्वेश्चन है कि जो आपका एन एच टू माइनस का संयुग्मी अम्ल क्या है। अब यहाँ से देखिए यदि आपका देखिए पूछा जा रहा है कि यदि आपका कोई भी दिया हुआ है, आपका कोई भी मान लीजिए प्रबल क्षार दिया हुआ है, पहले देखिए प्रबल अम्ल से लेते हैं। पहले आपको बता दें कि यदि आपका अम्ल दिया हुआ है तो अम्ल का जो यहाँ पर संयुग्मी होगा वह क्या होगा, क्षार होगा। अम्ल का संयुग्मी क्या होगा, क्षार होगा। अब उसके बाद यदि यहाँ पर आपका प्रबल मतलब कि स्ट्रॉन्ग दिया हुआ है तो स्ट्रॉन्ग अम्ल मतलब कि स्ट्रॉन्ग एसिड जो आपका प्रबल अम्ल है उसका संयुग्मी क्या होगा, दुर्बल क्षार मतलब कि वीक जो आपका क्षार होगा। फिर से देखिए यदि आपका स्ट्रॉन्ग एसिड दिया हुआ है तो इसका जो संयुग्मी होगा क्या होगा, वीक बेस होगा। वीक बेस का मतलब है यहाँ पर आपका जो दुर्बल क्षार है वह होगा। इसी तरह यदि आपका यहाँ पर वीक एसिड है तो इसका जो संयुग्मी होगा क्या हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग बेस हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है। अब यहाँ से एक चीज़ और कि जो एसिड का संयुग्मी होगा वह आपका बेस होगा और जो यहाँ पर बेस का संयुग्मी होगा वह आपका एसिड होगा। जस्ट यहाँ पर रिवर्स होता है। तो अब देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, तो यहाँ पर एन एच टू माइनस का संयुग्मी अम्ल पूछ रहा है, मतलब कि यहाँ पर आपसे अम्ल पूछा जा रहा है। तो मैंने आपको क्या बताया कि जो आपका अम्ल का जो आपका संयुग्मी होता है क्या होता है, क्षार होता है, और जो आपका क्षार होता है उसका संयुग्मी क्या होता है, अम्ल होता है। तो यहाँ पर आपसे अम्ल पूछा जा रहा है, मतलब कि यहाँ पर इसके पहले क्या था, क्षार था, क्षार से ही आपका अम्ल बनेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एन एच टू माइनस आपका क्या है, क्षार। जब आपका ये क्षार होगा तभी आपका जो संयुग्मी आएगा अम्ल आएगा। तो यहाँ पर जो एन एच टू माइनस है ये क्या हो गया, क्षार हो गया। अब आपको पता है जो ब्रॉन्स्टेड लॉरी थे उन्होंने बताया था कि क्षार वह होते हैं जो प्रोटॉन ग्रहण करते हैं। तो हम लोग इसको क्या करेंगे, H प्लस आयन देंगे। तो H प्लस जब आयन इसको मिलेगा, सॉरी गाइस यहाँ पर ये वाला चिन्ह ना होके यहाँ पर ये वाला चिन्ह होके ये वाला लगेगा। तो H प्लस आयन जब लेगा तो क्या होगा, एन एच। अब देखिए यहाँ पर H कितने हैं, दो हैं, यहाँ एक तो यहाँ क्या हो जाएगा, एन एच थ्री हो जाएगा। ये माइनस प्लस ये आपका कैंसिल हो जाएगा, हट जाएगा, तो आपका सिर्फ कितना बचेगा, एन एच थ्री बचेगा। देखिए जब आपका अलग अलग लिखते हैं तब आप माइनस प्लस लगाते हैं, जब सिंगल एक में लिख देते हैं तब आप माइनस प्लस नहीं लगाते हैं। जब आपका क्वेश्चन दिया होगा तो वो पता लगे, लेकिन यहाँ पर आपका नहीं लगेगा क्योंकि एक आपका माइनस है एक प्लस है, दोनों का काम खत्म हो जाएगा, तो एन एच थ्री आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो यहाँ पर एन एच टू माइनस का संयुग्मी अम्ल क्या हो जाएगा, एन एच थ्री। तो यहाँ से एक चीज़ आपको ये क्लियर कर दूँ कर दूँ कि जो आपका यदि आपका अम्ल पूछा जा रहा है तो इसका मतलब है जो पहले आपका पदार्थ हुआ क्षार था। यदि आपका क्षार पूछा जा रहा है कि संयुग्मी क्षार क्या होगा तो पहले जो पदार्थ है वह अम्ल होगा। तो अब देखिए नेक्स्ट जो दसवां नंबर क्वेश्चन है इसमें आपसे क्या बोला जा रहा है, एच बी आर का संयुग्मी क्षार क्या होगा। अब यहाँ से आपसे क्या पूछा जा रहा है, संयुग्मी क्षार क्या होगा। क्षार पूछा जा रहा है मतलब कि इसके वाला जो पहले यौगिक था वह क्या था, अम्ल था। तो देखिए एच बी आर ये क्या है आपका अम्ल है। अब आपको पता है जो ब्रॉन्स्टेड लॉरी उन्होंने बताया था कि वह अम्ल वह होते हैं जो प्रोटॉन को त्याग करते हैं। तो क्या करेगा ये प्रोटॉन का त्याग करेगा, तो यहाँ से जो H minus H plus ion है वह माइनस हो जाएगा। तो जब यहाँ से देखिए यहाँ एक H पहले से है और एक यहाँ से चला जाएगा तो यहाँ कितना बचेगा, सिर्फ बी आर बचेगा। अब ये आपका प्लस है तो ये वाला आपका निगेटिव हो जाएगा, तो बी आर माइनस यहाँ पर सिर्फ आपका बचेगा, क्योंकि यहाँ पर आपका जो अम्ल होता है वह क्या करता है कि हाइड्रोजन आयन जो आपका प्रोटॉन होता है वह त्याग करता है। तो एक हाइड्रोजन है उसको त्याग कर देगा तो यहाँ पर आपका सिर्फ क्या बचेगा, बी आर बचेगा, वो भी कितना निगेटिव बचेगा, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक और सिंगल बचा हुआ है और ये आपका निगेटिव होता है। तो यहाँ पर जो आपका बी आर माइनस होगा टेन का सी नंबर, यही आपका राइट हो जाएगा, क्योंकि जो बी आर होता है ये आपका निगेटिव होता है। अब आगे देखिए इसी तरह का फिर से दिया हुआ है ग्यारह नंबर में आपसे क्या है कि H two P O four minus का संयुग्मी अम्ल क्या होगा। अब यहाँ पर देखिए आपसे संयुग्मी अम्ल पूछा जा रहा है, इसका मतलब इसके पहले जो था जो यहाँ पर H two P O four minus ये आपका क्या है क्षार। तो जब ये आपका क्षार होगा H two P O four minus. जब ये आपका क्षार होगा तो इसका मतलब ये है क्षार वह होते हैं जो हाइड्रोजन आयन को ग्रहण करते हैं। तो यहाँ पर क्या करेगा, ये ग्रहण करेगा H प्लस आयन को। तो यहाँ पर देखिए H कितनी है, दो, और यहाँ से एक और आ जाएगा तो कितने हो जाएंगे, एच थ्री हो जाएंगे। उसके बाद पी ओ फोर हो जाएगा, तो जो यहाँ पर आएगा H three P O four, तो यही आपका राइट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ये माइनस और ये आपका प्लस, तो इनका काम खत्म हो जाएगा, तो बचेगा H three P O four. तो एच थ्री जो आपका पी ओ फोर है यही आपका इलेवन का ए नंबर राइट हो जाएगा। माइनस और प्लस तो आपका कैंसिल हो गया वहाँ से, और H three P O four यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा। तो इलेवन का ए नंबर विकल्प राइट हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव रक्त या आंसू का पीएच मान कितना होता है। तो मैंने आपको जब थ्योरी पार्ट कराया हो तो उसमें बताया था सात दशमलव चार, जो मानव रक्त या फिर आंसू होता है उसका पीएच मान सात दशमलव चार होता है। आगे यहाँ पर है जो ब्रांस्टेड लॉरी थे, इनकी संकल्पना के आधार पर एक क्षार वह पदार्थ है जो क्रिया करता है एक प्रोटॉन ग्राही के तरीके, मतलब कि जो आपका क्षार होता है वह क्या करता है, प्रोटॉन को ग्रहण करता है, एक प्रोटॉन ग्राही के तरीके। तो यहाँ पर जो थर्टीन का बी नंबर विकल्प है ये आपका राइट हो जाएगा। फिर देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि H P O four two minus का संयुग्मी क्षार क्या होगा। यहाँ पर आपसे संयुग्मी क्षार पूछा जा रहा है, मतलब कि ये क्या है आपका अम्ल है, अम्ल है तो यहाँ पर इसमें क्या होगा, हाइड्रोजन आयन का त्याग होगा। तो यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, H P O four two minus, तो यहाँ से क्या होगा, जो हाइड्रोजन आयन है यहाँ से निकलेगा, तो यहाँ पर जब हाइड्रोजन आयन निकलेगा यहाँ पर H प्लस, तो यहाँ H प्लस पहले से है और यहाँ से एक H प्लस और निकल जाएगा, तो क्या बचेगा आपका यहाँ पर H H हट हट जाएगा, मतलब कि एक आपका परमाणु हाइड्रोजन है और एक परमाणु हाइड्रोजन जब यहाँ से निकल जाएगा तो सिर्फ आपका H H हट जाएगा, पी ओ फोर बचेगा, तो पी ओ फोर बचा। अब देखिए ये अभी इसमें दो हैं आयन, अभी आपके दो आयन निकल रहे हैं, दो इलेक्ट्रॉन आपके पास हैं, लेकिन जब ये सिंगल लिख जाएगा तो यहाँ पर आपके कितने हो जाएंगे, तीन माइनस हो जाएगा। तो देखिए जब आपका इस यहाँ पर लिखा होता है और इधर लिखना होता है तो एक इलेक्ट्रॉन कम हो जाता है, मतलब कि एक जो थ्री माइनस है हो जाए, टू माइनस हो जाएगा। जब यहाँ पर लिखा होगा इधर जाएगा तो आपका एक ऐड हो जाता है, दो का कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, तो थ्री माइनस हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका P O four three minus, तो ये चौदह का बी नंबर विकल्प राइट हो जाएगा। अब देखिए आगे यहाँ पर पंद्रह नंबर में आपसे क्या बोला गया है कि जो आपका पोटास एलम होता है K two S O four L two S O four का होल थ्राइस चौबीस एच टू ओ, तो किस प्रकार का लवण है। तो 2012 में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, तो जो आपका पंद्रह नंबर विकल्प है इसका जो द्विक लवण आंसर है ये आपका राइट हो जाएगा। जो आपका पोटास एलम होता है फिटकरी, ये आपका द्विक लवण होता है। फिर यहाँ पर देखिए आपसे पूछा जा रहा है जो N A two S O four है ये आपका किस तरह का यहाँ पर आपका लवण है, तो ये आपका सामान्य लवण है, ये आपका सिंपल जो आपका साल्ट होता है वह आपका N A two S O four है। फिर देखिए नेक्स्ट है कि जो यहाँ पर आपका निम्नलिखित में कौन सा अम्ल तथा क्षार दोनों की तरह क्रिया करता है, मतलब कि अम्ल भी हो और क्षार भी हो। तो यहाँ पर देखिए जो बी नंबर विकल्प है इसका H S O four minus, ये आपका राइट है। कैसे राइट है ये देखिए, तो मान लेते हैं एच एस ओ फोर, अब जब ये अम्ल होगा तो अम्ल होने का मतलब है कि क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को जो हाइड्रोजन है इसका क्या करता है, त्याग करता है। तो यहाँ से जब हम लोग हाइड्रोजन निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, एस ओ फोर। अब यहाँ पर एक माइनस लगा है तो कितने माइनस हो जाते हैं, दो माइनस हो जाएंगे, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में हुआ था। तो आपका क्या बचेगा, S O four two minus. तो जब आपका हाइड्रोजन, अम्ल होगा तो हाइड्रोजन आयन त्याग करने की क्षमता रखता है, तो जो तो आपका अम्ल कहलाता है। तो हाइड्रोजन आयन इसने त्याग कर दिया तो आपका ये बन रहा है, तो यहाँ पर ये अम्ल हो गया। अब यहाँ पर आपका टेस्टिंग करना है ये क्षार है कि नहीं है, तो क्या करते हैं, H S O four minus. जब आपका क्षार होता है तो हाइड्रोजन आयन ग्रहण करने की क्षमता रखता है, तो यहाँ पर क्या होगा, H plus होगा। जब आपका H plus होगा तो देखिए एक H यहाँ है, एक H यहाँ है, तो क्या हो जाएगा, H two हो जाएगा। और बाकी इधर बचा हुआ है एस ओ फोर। तो जब आपका ग्रहण करता है तो जो आपका माइनस होता है ये आपका हट जाता है, क्योंकि यहाँ पर एक प्लस एक माइनस जब हट जाएगा तो बचेगा H two S O four. तो ये आपका क्या बन रहा है, यहाँ पर आपका एक अम्ल बन रहा है। तो यहाँ से क्या हुआ कि ये आपका क्षार भी होता है H S O four minus और एक आपका अम्ल की तरह भी व्यवहार करता है, दोनों की तरह व्यवहार करता है। फिर है यहाँ पर आपका अठारह नंबर क्वेश्चन क्या है कि एन एच फोर प्लस का संयुग्मी क्षार क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए जैसा कि इसमें आपसे बोला गया था एन एच टू में आपका संयुग्मी अम्ल पूछा गया था एन एच टू माइनस में, और इसमें एन एच फोर प्लस में आपका संयुग्मी क्षार पूछा जा रहा है। तो कैसे करेंगे, देखिए एन एच फोर प्लस, अब यहाँ से आपसे पूछा जा रहा संयुग्मी क्षार क्या होगा। तो आप जब आपसे क्षार पूछा जा रहा है तो इसका मतलब ये पहले क्या था, अम्ल था। तो जब ये अम्ल था तो यहाँ पर क्या करेगा कि हाइड्रोजन आयन का यह त्याग करेगा। तो एक ये H प्लस आयन का त्याग करेगा तो यहाँ पर कितना बचेगा, एन एच थ्री बचेगा। और ये आपका इधर भी एक प्लस और इधर भी प्लस, तो ये हट जाएगा तो बचेगा आपका सिर्फ एन एच थ्री। तो आपका एन एच थ्री आयन सिर्फ बचेगा। तो जो आपका यहाँ पर संयुग्मी क्षार होगा एन एच फोर प्लस का क्या हो जाएगा, एन एच थ्री हो जाएगा। प्लस प्लस वाला आपका वहाँ से काम खत्म हो जाएगा, बचेगा एन एच थ्री। अब देखिए उन्नीस नंबर में आपसे पूछा जा रहा है एच सी एल के दस की पावर माइनस आठ मोलर आयन का पी एच मान होगा। तो इसका जो पी एच मान होता है छः तथा सात के मध्य होता है। कैसे होता है देखिए यहाँ पर आपको महत्वपूर्ण तत्व में मैंने बताया हुआ था कि टेन की पावर माइनस आठ मोलर एच सी एल का जो पी एच मान होता है छः से सात के मध्य होता है, आठ नहीं होता है। तो यहाँ पर आपको जो राइट हो जाएगा छः से सात के मध्य, तो ये आपका राइट है। फिर आगे है यहाँ पर आर्हेनियस सिद्धांत के अनुसार पर अनुसार अम्ल वे पदार्थ हैं जो, तो देखिए एक आपके ब्रॉन्स्टेड लॉरी थे, एक थे आर्हेनियस। तो आर्हेनियस के अनुसार अम्ल वह थे जो हाइड्रोजन आयन त्याग करते हैं, और जो आपके ब्रॉन्स्टेड लॉरी थे उनके अनुसार अम्ल क्या थे, जो प्रोटॉन को त्याग करते थे। तो यहाँ पर आर्हेनियस थे, तो आर्हेनियस क्या बताएंगे कि इलेक्ट्रॉन जो यहाँ पर आपके हाइड्रोजन है उनको हाइड्रोजन आयन त्याग करते हैं जलीय विलयन। तो जो यहाँ पर आपका सी नंबर विकल्प है कि जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन देते हैं, तो जो यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। तो आर्हेनियस ने क्या बताया था कि अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन दे देते हैं, तो ये आपका 20 का सी नंबर विकल्प राइट हो जाएगा। अब देखिए 20 के बाद 21 नंबर है कि फिनेप्थलीन जो होता है गुलाबी रंग देता है, तो किसके साथ देता है? क्षार के साथ देता है, क्योंकि ये अम्ल के साथ तो रंगहीन हो जाता है, लेकिन जो आपका क्षार होता है उसके साथ गुलाबी रंग देता है। फिर देखिए इसी तरह का जो क्वेश्चन है 22 नंबर 2013 में आपसे पूछा गया था, फिनेप्थलीन का क्षारीय रंग माध्यम, फिनेप्थलीन का क्षारीय माध्यम में रंग होता है, जब आप फिनेप्थलीन में क्षार डालेंगे तब उसका रंग कैसा होगा? तो अभी देखिए इसी से आपका निकल के आएगा, फिनेप्थलीन गुलाबी रंग का होता है किसमें? क्षार में। तो क्षार में आपका कलर कैसा होगा फिनेप्थलीन का? गुलाबी होगा। अब आगे यहाँ पर है कि फिनेप्थलीन जो होता है आपका ये कैसा आपका विलयन है, जो आपका फिनेप्थलीन है कैसा आपका ये क्या है? तो जो फिनेप्थलीन है आपका दुर्बल अम्ल है। जो आपका फिनेप्थलीन होता है यह एक वीक एसिड होता है। अब देखिए नेक्स्ट है यहाँ पर 24 नंबर कि निम्न में उस, निम्न में से उस सूचक का नाम बताइए जो अम्लीय विलयन में लाल रंग देता है। तो यहाँ पर जो आपका मेथिल ऑरेंज है ये आपका राइट हो जाएगा 24 का ए नंबर विकल्प। ये आपका मेथिल ऑरेंज जो होता है जब आप इसको जल अम्लीय विलयन में मिलाएंगे तब इसका कलर कैसा हो जाता है? लाल हो जाता है। अब आगे 25 नंबर है कि N H four C L का पी एच मान कितना होगा। तो यहाँ से आपको पहले ये पता होना चाहिए कि एन एच फोर जो सी एल है ये आपका क्या है। तो ये आपका क्या है दोस्तों, यहाँ पर आपका ये अम्ल है। तो जब ये आपका अम्ल होगा तो आपको पता है कि अम्ल का जो यहाँ पर पीएच मान होता है कितना होता है, सात से कम होता है। तो सात से कम का मतलब है कि जो पीएच वैल्यू इसकी होगी N H four C L की और जो सात है तो इससे कम होगी। पीएच वैल्यू जो N H four C L की है किससे, सात से कम होगी। जब कम होती है तो जिधर कम होती है ये इधर उसकी पूंछ हो जाती है और जिधर ज़्यादा होती है उधर ये इसका मुंह खुल जाता है। तो ये क्या है, N H four C L का पी एच मान कम है सात से, तो सात की तरफ यहाँ, सात की तरफ मुंह खुल गया, बड़ा है सात, और जो पी एच वैल्यू है कम हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पच्चीस का बी नंबर विकल्प इसका राइट हो जाएगा। अब यहाँ पर है कि C H three C double O H का संयुग्मी क्षार क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए आपसे संयुग्मी क्षार पूछा जा रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि पहले ये अम्ल रहा होगा, जब ये अम्ल रहा होगा तो C H three C double O H, जब ये आपका अम्ल रहा होगा तो इसने क्या किया होगा, एच प्लस आयन का त्याग किया होगा, क्योंकि क्षार पूछा जा रहा तो पहले ये अम्ल होगा तभी आपका क्षार बनेगा। तो ये पहले क्या किया होगा कि H प्लस आयन को त्याग देगा, तो H प्लस आयन को जब त्याग देगा ये तो क्या बचेगा, C H three C O. अब देखिए यहाँ से इसने त्याग कर दिया, तो यहाँ पर देखिए जो C H three C O, तो यहाँ पर कैसा आपका क्या आ जाएगा आयन, नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, तो C H three C double O minus एक हो जाएगा आपका। तो जब आपका सिंगल लिखते हैं तो एक माइनस आपका बढ़ जाता है, और जब आपका ग्रहण करता है तो माइनस हट जाता है, जब त्याग करता है तो यहाँ पर आपका एक माइनस बढ़ जाता है। जैसे कि यहाँ पर आपका इसमें क्या था, इसमें पी ओ टू माइनस था तो यहाँ पर आपका एक और बढ़ गया था, थ्री माइनस हो गया था। और जैसे कि और इसी में आपका था कि संयुग्मी क्षार, तो इसमें क्या था, बी आर में एक भी नहीं था तो इसमें एक बढ़ गया था। सेम दोस्तों आपका यही यहाँ पर भी है, C H three C double O H है, तो आपका एक भी आए, एक भी बी माइनस नहीं था, और जब आपका क्षार बन रहा तो एक आपका माइनस आ जाएगा। तो ये आपको याद रखना है, मतलब कि हाइड्रोजन आयन जब भी त्याग करेगा तब आपका एक माइनस एक्स्ट्रा आएगा। अब देखिए आगे है, सूचक वे पदार्थ होते हैं जो अम्ल तथा क्षार के साथ भिन्न भिन्न रंग देते हैं। देखिए जब आप लिटमस मिलाएंगे तो लाल देगा, मेथिल ऑरेंज मिलाएंगे तो लाल देगा, और जब आप यहाँ पर फिनोफ्थेलिन मिलाएंगे तो रंगहीन कर देगा अम्ल। तो अलग अलग रंग देते रहते हैं, तो अम्ल तथा क्षार के साथ भिन्न भिन्न रंग देते हैं। ये हो गया सत्ताईस। अब देखिए अट्ठाईस नंबर में आपका क्या है कि जो यहाँ आप पर पूछा जा रहा है कि जो आपका त्रिभास्मिक अम्ल होता है वह कौन सा है। तो यहाँ पर जो आपका H three P O four है ये आपका त्रिभास्मिक अम्ल है। फिर देखिए जो उनतीस नंबर है यहाँ पर आपसे क्या पूछा जा, पूछा गया है, अम्ल एक यौगिक है जो क्या करता है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है या प्रोटॉन देता है या फिर प्रोटॉन से संयोग करता है या फिर उनमें से कोई नहीं। तो आपको पता है अम्ल क्या होता है, जो प्रोटॉन देता है। तो अम्ल आपका प्रोटॉन क्या करता है, त्याग करता है। तो यहाँ पर उनतीस का बी नंबर विकल्प राइट हो जाएगा। अब देखिए जो तीस नंबर विकल्प है, H प्लस का मान दिया हुआ है, पी एच वैल्यू ज्ञात करनी है आपको। तो इस क्वेश्चन को आपको होमवर्क है, मतलब कि आपको comment box में इसका आंसर कमेंट करना है। तो यदि आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो इसका आपको comment box में बताना है इसका आंसर कितना होगा। तो मैंने इसके इस क्वेश्चन से रिलेटेड आपको तीन चार क्वेश्चन करा दिए हैं, तो इसका आपको करके सॉल्व करना है। अब देखिए आगे है जो एन ए सी एल होता है आपका नमक, इसकी पी एच वैल्यू कितनी होती है। आपको पता है कि एन ए सी एल आपका क्या है, लवण है। तो लवण की पी एच वैल्यू कितनी होती है, सात होती है। तो इकतीस का जो ए नंबर विकल्प है ये राइट हो जाएगा। अब आगे दोस्तों बत्तीस नंबर है कि निम्न में से सबसे दुर्बल अम्ल कौन सा है, दो हज़ार बारह में आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए एच सी एल आपका प्रबल अम्ल है, एच एन ओ थ्री आपका प्रबल अम्ल है, H two S O four आपका प्रबल अम्ल है, जो आपका C H three C double O H है ये आपका दुर्बल अम्ल हो जाता है। मतलब कि इसकी जो पी एच वैल्यू होती है जो इनकी अपेक्षा कम होती है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, दुर्बल अम्ल हो जाएगा। अब आगे यहाँ पर है सोडियम कार्बोनेट का जो जलीय विलयन होता है कैसा होता है। तो जो सोडियम कार्बोनेट देखिए तो N A two C sorry guys N A two C O three का जो जलीय विलयन होता है एच टू ओ के साथ जब क्रिया करता है तो कैसा बनाता है, तो यहाँ पर आपको पता है क्या बनता है आपका एन ए ओ एच बनता है और इधर आपका सी ओ टू होता है, और बैलेंस हो गई है अब क्रिया। तो यहाँ पर टू लगा देते हैं तो बैलेंस हो जाती है। तो यहाँ पर आपका देखिए क्या बन रहा है जलीय विलयन N A O H. N A O H आपका क्या है, क्षार है, क्योंकि यहाँ पर आपका एन ए ओ एच में ओ एच आ रहा है, तो यहाँ पर क्या कर रहा है कि हाइड्रोजन आयन को ग्रहण कर रहा है, तो यहाँ पर आपका ये क्षार हो जाएगा।
तो इसका तैंतीस का सी नंबर राइट हो जाएगा। अब लास्ट क्वेश्चन जो चौंतीस नंबर है, इसको आपको comment box में कमेंट करके देना है। यदि आपका प्रबल अम्ल होता है और इसका संयुग्मी पूछा जाता है तो क्या होता है। मैंने अभी आपको बताया हुआ जितने भी इस तरह के क्वेश्चन बताए हुए हैं तो समय बताया है। यदि आपका प्रबल अम्ल होता है तो इसका संयुग्मी क्या होता है, तो मैंने आपको बताया हुआ है, तो इसका भी आपको आंसर comment box में कमेंट करना है। चौंतीस नंबर का आपको comment box में कमेंट करना है और जो यहाँ पर आपका तीस नंबर है इसको भी comment box में आपको कमेंट करके आंसर देना है। तो I hope दोस्तों आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। खासकर दोस्तों जो आप इन क्वेश्चन थे, ये वाले क्वेश्चन, इनमें आप दोस्तों बहुत ही ज़्यादा अटके होंगे चौदह नंबर में और यहाँ पर आपके ग्यारह नंबर, दस नंबर, तो इनमें आपके सारे कन्फ्यूजन क्लियर होंगे, हो गए होंगे। कैसे माइनस आता है, कब माइनस नहीं आता है। तो देखिए एक बार और बता देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर एच बी आर दिया हुआ है, आपसे बोला जा रहा है संयुग्मी क्षार ज्ञात कीजिए। तो संयुग्मी क्षार ज्ञात करने का मतलब पहले ये अम्ल रहा होगा, तो यहाँ क्या करेगा, H प्लस आयन का त्याग करेगा। तो H plus जब त्याग करेगा और यहाँ पर एक H है तो एक H में एक H घटेगा, काम खत्म हो जाएगा H का, बचेगा क्या, बी आर. और जब आपका यहाँ पर त्याग होता है तो यहाँ पर आपका एक जो निगेटिव चिन्ह है ऊपर बढ़ जाता है, तो बी आर माइनस हो जाता है। सेम दोस्तों जैसे कि यहाँ पर और देख लेते हैं कोई एग्जाम्पल, ये वाला एग्जाम्पल था, इसी में वही भी किया गया है, H P O four two minus था। अब एक यहाँ पर एच माइनस आयन त्याग होगा क्योंकि संयुग्मी क्षार पूछा जा रहा है, तो यहाँ त्याग होगा तो क्या बचेगा, पी ओ फोर। अब देखिए यहाँ पर दो माइनस था तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, तीन माइनस, एक आपका बढ़ जाता है जब आपका त्याग होता है हाइड्रोजन आयन, मतलब कि प्रोटॉन जब त्याग करेंगे। तो I hope दोस्तों आपको ये पूरा वीडियो समझ में आ गया होगा कैसे सारे क्वेश्चन को सॉल्व करना था। ये चैप्टर भी यहीं यहाँ से ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और जितना वीडियो हो सके उतना लाइक करिए, जितना आपको शेयर कर सकें उतना सब शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।